Hello my dear students, welcome back to Magnet Brains, एक ऐसा चैनल जहां पे आपको किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्थ तक की education free of cost quality के साथ प्रोवाइड कराई जाती है। इतना ही नहीं, अगर आप चाह रहे हैं कि आपको पढ़ाया जाए MP board, UP board, Bihar board, Rajasthan board, Delhi board, तो वो भी आप पढ़ सकते हैं Magnet Brains हिंदी पर, जहां पर आपको स्टेट बोर्ड भी पढ़ाया जाता है। साथ साथ अगर आपको बुक्स भी चाहिए, नोट्स भी चाहिए, तो डोंट वरी, वो भी आपको मिलेगी ई बुक्स, E-Notes, जिनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी दे दी गई है। तो चलिए बढ़ते हैं आज की क्लास की तरफ। आज की क्लास में जैसा कि आप जानते हैं, अभी हमारा class 5th का Chapter 8 जो है वो रनिंग चैप्टर है, a treat for mosquitoes, जिसमें हमने काफ़ी सारी चीज़ें पढ़ चुकी हैं स्टूडेंट्स, काफ़ी सारी। तो ये चैप्टर से जुड़ी हुई हम काफ़ी सारी क्लासेस जो है ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। नेक्स्ट चीज़ फटाफट से रिकैप करते हैं, लास्ट क्लास में हमने क्या पढ़ा था। लास्ट क्लास में हमने करे थे कुछ क्वेश्चंस आंसर्स। क्वेश्चन आंसर्स में हमने क्या पढ़ा था, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें पढ़ी थी, जैसे कि आप ये जानते हैं अगर किसी पानी में लार्वा कलेक्ट हो जाए, लार्वा यानी कि बेबी मॉस्किटोज, तो क्या करना है आपको, उसमें ऑयल डाल सकते हैं, कैरोसिन ऑयल। अगर आप ऑयल डालते हैं तो क्या होता है, उसकी थिन लेयर जो है वो पानी पे, पानी के ऊपर चढ़ जाती है, तो जिसके कारण ऑक्सीजन जो है वो पानी में एंटर नहीं कर पाता, और उससे क्या होता है, जितनी भी लार्वा और एग्स होते हैं मॉस्किटो के वो मर जाते हैं। तो आपका काम बन गया। दूसरी चीज़ क्या बोली थी, फिशेस को भी आप उस जगह पे डाल सकते हो जहाँ पे बहुत सारे मॉस्किटोज के लार्वा और एग्स हैं, तो क्या होगा कि फिशेस उनको खा लेती हैं, तो आपका वहाँ से भी आपका काम बन जाएगा। ये चीज़ें हमने लास्ट क्लास में देखी थी। दूसरी एक चीज़ हमने पढ़ी थी कि फ्लाइज जो हैं, मक्खियाँ, वो कैसे आपको नुकसान पहुंचाती हैं। तो कोई भी गंदी जगह पर बैठकर आपके खाने पे बैठती हैं और वो खाना आप खाते हो तो आपको बीमारियां आती हैं, है ना। ये चीज़ें हमने ऑलरेडी पढ़ी थी। तो ऐसे ही वो आपको बीमारियां पहुंचाती हैं। तो जितनी हम सफाई रखते हैं आसपास के एरिया में, उतनी कोई भी मक्खी मच्छर वहाँ नहीं घूमेंगे। तो जितनी सफाई उतनी बीमारी से दूरी, ठीक है। अब इसी को हम आज के क्लास में पढ़ेंगे। आज के क्लास का टॉपिक है Mosquito Check, यानी हम यहाँ इस क्लास में आज जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं उसमें कुछ एरिया हम चेक करेंगे कि कहाँ पर क्या-क्या गलतियाँ हो रही हैं जिसके कारण ये डिसीजेस फैल रही हैं। तो अगेन अच्छा टॉपिक है, पेज नंबर 73 हम इसमें कवर करने वाले हैं। सो विदाउट वेस्टिंग टाइम हम क्लास स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है खुशी, पढ़ाती हूँ आपको क्लास 1 टू 5 EVS यानी कि Environmental Studies. तो स्टूडेंट्स जैसे कि आपको फटाफट से बुक ओपन करनी है, बुक ओपन करके आपको निकालना है पेज नंबर 73। तो आज की क्लास में हम Mosquito Check ये टॉपिक कवर करने वाले हैं। इस टॉपिक में देखो ये यहाँ कुछ क्वेश्चंस एक्सरसाइज वगैरह दी हुई हैं, ये पूरी चीज़ें हम आज कवर कर देंगे। Till make a poster, make a poster हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे क्योंकि तो हम यहाँ तक के क्वेश्चंस करने वाले हैं। फटाफट से देखते हैं। क्वेश्चन 1 कहता है divide your class into 2 to 3 groups. आप अपने पूरी क्लास को 2 से 3 ग्रुप में डिवाइड करो। क्लास तो नहीं है, क्या करें, आ, आप एक काम करो, 2 बेस्ट फ्रेंड्स को बुला लो, ठीक है। तो तीनों बेस्ट फ्रेंड्स अलग-अलग काम करेंगे। Each group will go around to check one area in school. अब आप में से एक एक दोस्त जाओ और अपने घर के आसपास की एक एक एरिया को चेक करो। It must carefully note if water has collected anywhere. और सब लोगों को अपने अपने एरिया में देखना है कि कहीं वाटर कलेक्ट तो नहीं हो रहा है। Mark right where it finds a stagnant water. आपको राइट मार्क करना है जहाँ पे भी पानी इकट्ठा हुआ हुआ आपको दिखे। जैसे कि यहाँ पे आपको ऑप्शन भी दिए हैं, किसी पॉट में, कूलर में, टैंक में, any open space in the school ground. तो आप ये देख सकते हो, any open space in the road, any open space in the your garden, gutter और एनी अदर प्लेस। कहाँ कहाँ पर आपको पानी इकट्ठा हुआ दिखा, जहाँ भी दिखा वहाँ आपको क्या करना है, एक राइट मार्क करना है, tick like this. Okay, so जैसे कि पॉट में आपको दिखाओ तो आपको लिखना है yes and mark right. Tank में दिखाओ तो yes mark right. Any other open space in the ground, school ground, या आपके गार्डन में हो रहा हो या रोड पे, तो अगर नो तो नो, नहीं तो फिर यस और राइट मार्क। गटर में हुआ है yes then right mark. Any other place तो यस, कहाँ हुआ है वो बताना पड़ेगा, क्योंकि वहाँ पे आपको देखो डैश दिया हुआ है, बुक में भी दिया हुआ है, तो वहाँ आपको बताना पड़ेगा कि वो डैश में क्या, एनी अदर अगर प्लेस पे हो रहा है तो कहाँ, ड्रेन्स में, कहीं पर भी, तो you have to small pit में, तो आप वहाँ पे वो जगह का नाम लिखो, ठीक है। तो this is a small activity जो आप लोग खुद भी कर सकती हैं। ये कोई बहुत बड़ी एक्टिविटी नहीं है, छोटी सी एक्टिविटी है, इसको आज घर पे ट्राई करो। अभी अगर फ्रेंड्स को बुलाया है, उनके साथ कर लिया है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं किया है कोई इशू नहीं है, इसको आप करना ज़रूर पर, ठीक है। नेक्स्ट क्लास क्या, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, since how many days has water collected there. कितने दिन से वहाँ वाटर कलेक्ट हो रहा है, तो आप किसी से भी पूछ सकते हो, ठीक है। घर के आसपास देखो तो मम्मा पापा से आपने खुद देखा होगा कि वो कब से वहाँ भरा हुआ है पानी, तो वो डेज आपको मेंशन करने हैं। So the water has been collected since a week, तो कितने दिनों से वहाँ कलेक्टेड है वाटर वो आपको लिखना है, ठीक है।
Who is responsible for keeping these places clean? कौन रिस्पॉन्सिबल है जगह साफ रखने के लिए? देखो अगर स्कूल के आसपास की जगह है तो बाहर का एरिया स्कूल वाले तो नहीं रखेंगे क्लीन, स्कूल के अंदर की जगह स्कूल वालों को क्लीन रखनी है। बट अगर स्कूल के बाहर का कोई एरिया है तो किसे क्लीन रखना पड़ेगा? म्यूनिसिपैलिटी वाले होते हैं एक, ठीक है। म्यूनिसिपैलिटी वाले क्या करते हैं, वो उस जगह को क्लीन रखते हैं। उनका ये काम है कि वो सारी साफ सफाई, क्लीनिनेस मेंटेन करे। तो इसमें आंसर क्या लिखोगे? Within the school the school authorities are responsible for the cleanliness. तो जितना भी स्कूल के आसपास का एरिया होगा उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी स्कूल की नहीं है, बट स्कूल के अंदर की क्लीननेस की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? स्कूल अथॉरिटीज की है। और उसके अलावा अगर आउटसाइड द स्कूल है तो किसकी अथॉरिटी है? म्युनिसिपल अथॉरिटी इज रिस्पॉन्सिबल. यानी अगर आपके घर की जिम्मेदारी है तो घर को साफ किसको रखना है? आपको रखना है। पर अगर घर के आसपास के एरिया को क्लीन रखना है तो क्या करना है? घर के आसपास के एरिया को क्लीन रखने के लिए अगेन म्यूनिसिपैलिटी जो है वही जिम्मेदार है कि वो क्लीन रखेगी आसपास के एरिया को। तो जितना भी एक ऐसा एरिया है जो कि पब्लिक एरिया है, उस पब्लिक एरिया को साफ रखना है किसको? म्यूनिसिपल को, ठीक है। ये एक ऐसा ही कॉरपोरेशन है जो कि साफ सफाई और अलग चीज़ें जो पब्लिक एरिया पे ठीक होनी चाहिए वो सारी चीज़ें देखती है, ठीक है। सो ये क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Who is suppose to get the gutters and drains repaired? किसके गट, किसके यहाँ पे गटर्स और ड्रेन्स जो हैं वो रिपेयर होने चाहिए? कौन है इस चीज़ के लिए जिम्मेदार? अगेन इसके लिए म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन यानी म्यूनिसिपलिटी वाले जो हैं वही जिम्मेदार हैं, उन्हीं को ही रखनी पड़ेगी इसकी जिम्मेदारी। क्यों? क्योंकि ये भी कहाँ होते हैं? ये भी होते हैं पब्लिक एरिया में, ये भी होते हैं पब्लिक एरिया में। और पब्लिक एरिया में कौन देख सकता है? पब्लिक एरिया में इसका जिम्मेदार म्यूनिसिपल वाले ही हैं। So municipality is suppose to get the gutters and drains repaired. तो रिपेयरिंग यानी कि बहुत ज़्यादा पानी भर चुका है, कहीं से पानी जा ही नहीं रहा है तो पानी रोड्स पे आ रहा है, तो ये सारा रिपेयर है इनको उसको करानी पड़ेगी, म्यूनिसिपैलिटीज वालों को ही करानी पड़ेगी। Can you, can any larva be seen in the collected water? Yes, her time collected water में आपको कुछ दिनों बाद लार्वा ज़रूर दिखेगा। मतलब अगर वो पानी इकट्ठा हो रहा है और बारिश भी आ गई, सब आ गया, तो फिर आपको वहाँ पे दिखेंगे लार्वा कलेक्ट होते हुए। Yes, we could see many larva in the collected water. ऐसा दिखता है अगर ये पानी गलती से पेट में चला गया तो बीमारी, ये पानी इकट्ठा हुआ रखा गया और लार्वा है उसमें तो बीमारी। तो इसलिए कलेक्टेड वाटर को हमें बिल्कुल भी नहीं पीना है, ना ही उसको हमें कोई भी चीज़ ऐसी करनी कि उससे हमें डिसीजेस फैले।
Has it caused any problem in the area right? तो क्या कोई इससे प्रॉब्लम हुई है? तो हुई है तो क्या हुई है, that you have to answer. Yes, there are many problems in the area. The area looks quite dirty. अगर वहाँ पे पानी भरा हुआ रहेगा, गटर भरे हुए रहेंगे तो क्या वो एरिया साफ दिखेगा? नहीं, डर्टी दिखने लगेगा, कचरा बाहर आने लगेगा। तो ऑब्वियस सी बात है कि एरिया डर्टी दिखने लगेगा। और mosquitoes and flies keep swarming around the area. और मॉस्किटोज एंड फ्लाइज यानी स्वार्मिंग मतलब झुंड यानी ग्रुप, तो फ्लाइज का मॉस्किटोज का ग्रुप जो है, झुंड जो है, वो आपको उन एरियाज में ज़्यादा दिखेगा। तो इसका मतलब ये समझ लो कि बीमारियों को हम वेलकम कह रहे हैं। इसलिए cleanliness is again very important thing कि अगर आप क्लीन नहीं रखोगे चीज़ों को तो वो चीज़ गंदी दिखेगी, गंदी दिखेगी तो जानवर या कीड़े मकोड़े वहाँ पे आएंगे, वो आएंगे तो बीमारी या साथ लेकर आएंगे। And we don't welcome diseases. So हमें डिसीजेस को वेलकम नहीं कहना है, इसलिए हमें बाय बाय कहना है। बाय बाय कहने के लिए क्या करना है? अपने आसपास की जगहों को साफ रखें, पानी इकट्ठा ना होने दें, है ना, खाते टाइम मक्खी मच्छर से दूर रहें, जिससे आप फिट एंड फाइन हेल्दी रहें। ठीक है, तो इसके साथ आज की क्लास तो फिनिश होती है। आज की क्लास छोटी थी, छोटा सा टॉपिक था। अब आपको क्या करना है, आपको भी हर एक चीज़ रिवाइज करते हुए चलनी है, सो that आगे पार्ट पीछे सपाट ना हो। और अपने फ्रेंड्स को भी ये वीडियोस भेजें जिससे कि वो भी आपके साथ फटाफट से कोर्स कंप्लीट कर पाएँ। ऑल राइट स्टूडेंट्स, बाकी आप सभी जानते हैं सिर्फ class 5th नहीं, आपको किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्थ तक की हर एक class free of cost quality के साथ प्रोवाइड कराई जाती है। इसके साथ साथ आपको अगर पढ़ना है state board, MP board, UP board, Bihar board, Rajasthan board, Delhi board भी पढ़ सकते हैं Magnet Brains हिंदी पर। उसके साथ साथ हम आपको बुक्स और नोट्स भी दे रहे हैं, यानी ई बुक्स E-Notes, जिनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी दे दी गई है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो बिल्कुल परेशान ना हो, ये सब चीज़ें अवेलेबल हैं ही यहाँ पर। साथ साथ हम मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में और करेंगे इस चैप्टर का आगे के पार्ट्स को continue. Till then stay tune.